आपके अपने चैनल jogi sir ki pathshala को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि नई वीडियो आते ही आपको नोटिफिकेशन मिल जाए।
प्लस वन क्लास के मैथ सब्जेक्ट के चैप्टर नंबर 1 sets की एक्सरसाइज 1.5 के क्वेश्चन नंबर 6 और 7 को सॉल्व कर रहे हैं। बड़े ही आसान से हैं। क्या कहता है, let U be the set of all triangles in a plane. If A is the set of all triangles with at least one angle different from 60 degree, मतलब कम से कम एक तो 60 डिग्री से अलग होगा ही होगा। तीन एंगल होते हैं हमारे पास किसी ट्रायंगल के, उनमें से एक जरूर 60 डिग्री से अलग होगा। अगर वो सारे के सारे 60 हो गए तो वो क्या बन जाता है, इक्विलेटरल ट्रायंगल। ठीक है, तो मीन्स इक्विलेटरल ट्रायंगल नहीं हो सकती ए सेट में। तो हम यहाँ पे सॉल्यूशन में बात करें, ए जो सेट होगा set of triangles not having any equilateral triangle, उसके अंदर कोई भी इक्विलेटरल ट्रायंगल नहीं होगी। ठीक है, तो उसके अलावा जो इक्विलेटरल ट्रायंगल होगी वो उसका कॉम्प्लीमेंट हो गया। तो ए का कॉम्प्लीमेंट क्या हो जाएगा, set of all equilateral triangles. ठीक है, इक्विलेटरल ट्रायंगल्स, सिंपल सा था। चलिए next, fill in the blanks to make each of the following a true statement. क्या ए यूनियन ए का कॉम्प्लीमेंट, ये हमारे पास ए है और इधर बाहर वाला ए का कॉम्प्लीमेंट, इन दोनों को यूनियन लेंगे तो हमारे पास क्या बन जाएगा, यूनिवर्सल सेट। अब फाई का कॉम्प्लीमेंट क्या होता है, फाई का कॉम्प्लीमेंट, फाई एम्प्टी, उसका कॉम्प्लीमेंट यूनियन, तो, अ, sorry universal set, universal set का इंटरसेक्शन आप ए के साथ लेंगे तो क्या कॉमन हो जाएगा, ए ही आ जाएगा। इसके बाद ए इंटरसेक्शन ए कॉम्प्लीमेंट, इसमें और इसमें क्या कॉमन, कुछ भी नहीं, ये अलग है ये अलग है, तो यहाँ पे ये सेट क्या हो जाएगा, फाई। यहाँ पे यूनिवर्सल का कॉम्प्लीमेंट, यूनिवर्सल का जो कॉम्प्लीमेंट है वो क्या होता है, फाई, फाई इंटरसेक्शन ए, इनमें क्या कॉमन हो सकता है, कुछ भी नहीं, then it is phi. So बड़ा ही सिंपल था। चलिए इस वीडियो में इतना ही, नेक्स्ट वीडियो में अगले क्वेश्चन के साथ फिर मिलते हैं, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।